The Ranveer show clips में स्वागत है आपका। बस देखते रहो और सीखते रहो। सर, ताकि लोग एस पी वैद सर को ज़्यादा जाने, इसलिए मैं ये सवाल पूछ रहा हूँ, प्लीज़ डोंट माइंड। एक बार आप अपना हाथ दिखा सकते हैं कैमरे के सामने और समझाइए कि इस हाथ के पीछे स्टोरी क्या है।
ये हाथ पूरा कट गया था, ये एक Attack हुआ था, ये हाथ पूरा रिकंस्ट्रक्ट किया है। कई बार मैं जब सलूट करता हूँ तो ये उंगली सीधी नहीं हो सकती, ये जो उंगली है ये दो पिन पर खड़ी है, तो इसको रिकंस्ट्रक्ट प्लास्टिक सर्जन ने किया है।
जी।
तो आ, ये मैं डीआईजी बारामूला था, बारामूला कुपवाड़ा रेंज, एक बॉर्डर बॉर्डर एरिया है कश्मीर का। ये ट्वेंटी थर्ड मार्च 1999 की बात है। तो I was looking after the charge of IG Kashmir. IG Kashmir का मेरे पास चार्ज था। तो मैं uh, चार पाँच दिन के लिए श्रीनगर हेडक्वार्टर, कश्मीर वैली का जो सीनियर मोस्ट Police ऑफिसर होता है IG Kashmir, inspector general police, तो मैं उसका चार्ज मेरे पास था। तो I was asked to station in Srinagar. तो मैं चार पाँच दिन के लिए वहाँ आया था। दिन भर टेरर, एंटी टेरर ऑपरेशन करते रहे। शाम का वक्त आया तो मुझे मैसेज आया कि आपको वापस बारामूला, कल half the cabinet is coming there, so Sopore में, तो आप वहाँ आइए। तो मैंने कहा मेरी जरूरत नहीं है, मैं रेंज डीआईजी हूँ, district SP and district magistrate दोनों हैं, तो they can handle it. But I was told कि नहीं आप भी वहाँ जाइएगा। तो मैं ऑपरेटर को बुला के बोला कि आप गाड़ी गाड़ियाँ तैयार करिए, मुझे वापस बारामूला जाना है। तो ऑपरेटर ने सोचा कि डीआईजी साहब वापस जाएँगे, वहाँ खाना नहीं होगा। वो खाना मुझे बहुत महँगा पड़ा। उसने वायरलेस, उन दिनों हमारे पास मोबाइल नहीं होते थे, 99 की बात कर रहा हूँ, these these mobiles were not there. तो हमारे पास कम्युनिकेशन का सिस्टम होता था वायरलेस सेट्स। तो वायरलेस सेट पे उसने बोल दिया कि खाना तैयार रखिए, डीआईजी साहब आएँगे। That was intercepted by terrorists. The two groups, one from Krang Shivan in Sopore and one from somewhere near uh, down the hill Tangmarg, उन दोनों ग्रुप्स ने प्लान किया कि ये आ रहा है, इसको आज Attack करेंगे। तो उन्होंने एक uh, पुतखा गाँव है which is one kilometre short of Sopore crossing, Baramulla को जाते हुए जो हाईवे है, नेशनल हाईवे श्रीनगर टू बारामूला, तो उधर उन्होंने पूरा गाँव खाली कराया। दोनों तरफ सड़क के जो दुकानें थी उसके ऊपर UMG, universal machine guns fit की। और जब हमारा मोटरकेड आया उस पर सैकड़ों गोलियाँ चलाई। फ्रंट एस्कॉर्ट जे के Police का था, उस पर गोलियाँ आई, वो निकल गया। उसके बाद मेरी कार थी जो बुलेट प्रूफ थी, और थैंक्स गॉड की बुलेट प्रूफ थी। अगर उस पर कोई।
हंड्रेड्स ऑफ बुलेट्स आई और अगर वो बुलेट प्रूफ नहीं होती तो भड़था बन गया था। तो उसमें से लेकिन और वो एक गोली जो है वो फ्रंट जो बुलेट प्रूफ ग्लास था उसको पियर्स कर गया, because bullet proofing is against AK forty seven, not against universal machine gun.
कि उसका पावर ज़्यादा होता है।
वो, वो रिपीट फायर होता है बार बार, आप एक ही जगह, तो वो, वो तोड़ देगा।
एक ही जगह पे।
तो उससे गोली निकली और ड्राइवर को उसका लेफ्ट शोल्डर से क्रॉस कर गई। दूसरी गोली जो है वो, अ, साइड से निकली, अ, विंडो से, विंडो में वहाँ लोहा पतला होता है, वो मेरा हाथ पूरा काट गई। इतनी देर में Terrorist ने, वो कोई 18 Terrorist थे, 17-18 Terrorist, उसमें से एक Terrorist आया, he wanted to take me hostage. तो मेरी गाड़ी फॉर्चुनेटली लॉक था दरवाजा, वो दरवाजा खोलने के लिए कोशिश कर रहा था ताकि मुझे किडनैप करे। That was his intention, but he could not open the door. But इतनी देर में, अ, मेरी गाड़ी खींच गई। मैंने अपने ड्राइवर को, अ, जो इंजर्ड था उसको हमने पीठ पे कहा, हाथ बोल मार के कि गाड़ी निकालो, क्योंकि I knew अगर आप उस सिचुएशन से निकलोगे नहीं तो you will be killed. तो इतनी देर में उन्होंने पीछे से ग्रेनेड मारा, एक स्प्लिंटर जो है वो मेरे, अ, उस लेफ्ट विंडो से निकल के मेरे स्कल में घुस गया। I was lucky कि ब्रेन को डैमेज नहीं किया, उसने स्कल में जाके एम्बेड हो गया, बट ब्लीडिंग होने लगी इतनी, और हाथ कट गया, इधर ग्रेनेड लग गया, स्प्लिंटर। बट I एक उस वक्त मुझे एक तो पहली थॉट भगवान की तरफ गई और दूसरी थॉट फैमिली की तरफ, and then third thought came जो हमने सीखा था ट्रेनिंग में कि एम्बुश जो ऐसा होता है उसका best way to, uh, is to escape from the ambush because you don't know where your enemy is. तो मैंने ड्राइवर और उसको कहा कि गाड़ी निकालो, तो उसने, uh, जब मैंने बोला हिम्मत की, इंजर्ड कंडीशन में वो गियर लगा, गाड़ी खींच गई, because bullet proof गाड़ी भारी होती है, हल्की सी बारिश हो रही थी, अंधेरा था, रात का वक्त था। Uh, but I took over the wireless set from that, uh, operator and called Baramulla that आप हॉस्पिटल में ऑपरेशन थिएटर रेडी रखिए और, uh, डिप्टी कमिश्नर, एसएसपी और एसएचओ को बोलिए, uh, वहाँ डॉक्टर सर्जन होना चाहिए। वहाँ से अभी भी 10 किलोमीटर था वो, तो माई वरी वाज ब्लीडिंग से डेथ हो जाएगी। But when I reached there, तो fortunately blood was there, uh, operation was over, there was no anaesthesia available, local anaesthesia. जिस तरह से बोरी को सीते हैं ऐसे सी दिया उसने।
इतनी देर में GOC, the army GOC came. He said we can't shift you because the doctors are saying we can't operate your head here, Baramulla, so you have to be shifted to Srinagar. पर रात को आरओपी लगानी पड़ेगी क्योंकि हेलीकॉप्टर नहीं आ सकता। तो रात को आर्मी की आरओपी लगा के मुझे श्रीनगर बेस हॉस्पिटल 92 बेस हॉस्पिटल में रात को ऑपरेट किया एंड ये स्प्लिंटर निकाला आर्मी बेस हॉस्पिटल में। दूसरे दिन
एक मिनट सर, एक मिनट, थोड़ा सा रिवाइंड करते हैं। Let's rewind to just before the ambush. जब एम्बुश की पहली गोली चली, आपकी पहली रिएक्शन क्या थी? क्या चल रहा था आपके दिमाग में?
आई वाज नॉट एक्सपेक्टिंग कि अटैक होगा, but I was taken aback जब पहली गोली चली तो आवाज आई, क्योंकि अंदर तो गोली आई नहीं, कि मैं बुलेट प्रूफ गाड़ी में, मैंने ड्राइवर और ऑपरेटर को बोला ये क्या है? बोला सर हम पर हमला हो गया। And that is the moment I got extra alert and I उस तरफ रात का कोई you know साढ़े आठ का टाइम होगा, आठ नौ आठ साढ़े आठ के बीच का टाइम, रात का वक्त था, मार्च ट्वेंटी थर्ड मार्च 99 की बात है, और हल्की सी बारिश हो रही थी, तो अंधेरा था, तो पता नहीं लग रहा था कहाँ से गोली आ रही है और कौन मार रहा है, because वो दोनों तरफ छुपे हुए थे। तो that is initial reaction. तो by the time and all this happen so fast, you know, it's is a fraction of seconds में ये हो रहा है। तो this is how the attack started. And मेरा जो रियर एस्कॉर्ट था उसमें सीआरपी थी, सीआरपी का हेड कांस्टेबल जो है वो नॉन बीपी जिप्सी थी, उसको हेड कांस्टेबल को यहाँ गोलियाँ पेट में ब्रस्ट आया एंड ही इनफैक्ट उसके अंतड़ियाँ बाहर आ गई, यानी died before we could even rescue him. तो देन uh, uh, ये सारा हुआ। इतनी देर में मेरी स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप आ गया, एसपी आ गया, and then the operation was launch to get this terrorist. लेकिन when I asked, when, you know, uh, when I um, uh, again came back after two months surgery के बाद, I asked CRP boys, you had LMG, why did you not fire back? So that is a, that was a learning experience. They said, sir, हमारे पास हमने जो मैगजीन था वो चलाया, लेकिन वो you know उन दिनों CRP used to carry in boxes ammunition, extra ammunition. तो वो जो इनिशियल फायर कर दिया, एक मैगजीन खत्म खत्म हो गया, उसके बाद उन्होंने जंप कर दिया और एमुनिशन जिप्सी में रह गया। So they could not take on these terrorist.
जब हाथ पे गोली लगी थी, you realised you were injured या क्योंकि ten
I I realized because blood he blood हो गया, but spur of the moment में गरम, उस वक्त तकलीफ नहीं होती, तकलीफ बाद में होती है। उस वक्त तो गरम गरम इंजरी थी, तो आई पेन तो शुरू में हुई, बट बाद में then you feel the pain and ये पूरा हाथ कट गया।
exactly क्या हुआ था?
It is reconstructed.
कहाँ रिस्ट से?
यहाँ से ये ये उड़ गया ना, ये ब्लड, ये जो ये जो मांस है, ये फिर जब मेरी दिल्ली में सर्जरी हुई वो उसको इधर चेस्ट में लगाया और यहाँ से दो तीन महीने रहा ये हाथ, और इधर चेस्ट से जो फ्लैश है वो इसमें आया, और फिर इसको काट के इसमें फ्लैश लाया और इसको पिन पे होल्ड किया।
आपका ट्रांसप्लांट हुआ है बेसिकली फिंगर्स का।
हाँ, फिंगर्स। तो दिस इज हाउ एक डॉक्टर सुरेश गुप्ता होते थे, most famous plastic surgeon of Delhi, but I don't think he would be alive now. उन्होंने ये मेरा ट्रीटमेंट किया।
अभी प्रॉब्लम होता है आपको?
नहीं, मैं मैंने पूछा था आप सीधा क्यों नहीं रखा उंगली, तो उसने कहा कि जब आप अंगूठी बंद, अंगूठा बंद, मुट्ठी बंद करोगे तो ये उंगली ऐसे रहेगी, इसलिए उन्होंने ऐसे बनाई है इस तरह से।
जी।
तो that is why I think he was very very professional. So this is a wonderful job he's done. So I am able to do my job.
And you've inspired a generation.
Oh yes.
Um, but I also definitely थोड़ा और जानना चाहूँगा सर इसके बारे, if you don't mind. I know it's not a very comfortable topic, but मैं जस्ट पर्सपेक्टिव जानने के लिए ये सब पूछ रहा हूँ।
Yes. No, no, I will, I will.
Uh, क्योंकि मैंने काफ़ी सारे फौजियों से बात करी है शो पर, उन्होंने कहा कि ड्यूरिंग कॉम्बैट आपको पता नहीं चलता कि गोली लगी है, क्योंकि एड्रेनलिन इतने रश पे होता है कि आप पूरे एक्शन मोड में चले जाते हो।
Yes. बिल्कुल सही।
बट, uh, दर्द फील हुआ
दर्द बाद में फील, उस वक्त, उस वक्त पता भी नहीं चला।
तब, तब नहीं, एज वो टेन किलोमीटर के स्ट्रेच में एज you are ड्राइविंग तब पता चला।
हाँ, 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 तब पता चला।
तो उस, उस मोड में सिर्फ गर्मी।
हाँ, उस मोड में गर्मी होती, उस वक्त Survival मोड पे होता ना आदमी, I have to get out and I have to fight back. वो जो एड्रेनलिन स्क्रीन होती है, तो उस वक्त तो ध्यान, जैसे मैंने कहा मेरी थॉट्स तीन जगह गई, तो to my family, to Lord Krishna and the teaching I had, learning I had in National Police Academy Hyderabad.
जी। वो स्प्लिंटर के बारे में बात करना चाहोगे? वर यू अवेयर कि वहाँ भी कुछ हुआ?
Yes, uh, I was uh, taken to 92 base hospital. I was aware, in fact, lot of bleeding happened. तो बाद में एक सीनियर अफसर ने कार को एग्जामिन किया, उन्होंने कहा हंड्रेड्स ऑफ गोलियाँ लगी थी, क्योंकि मैं तो इंजर्ड था हॉस्पिटल में, और उन्होंने कहा कि बहुत सारा ब्लड था गाड़ी में, ऐसे लगता था जैसे बकरा काटा हुआ, तो इतना ब्लड था। तो naturally lot of bleeding happened from here, from here, फिर ड्राइवर का भी। तो आ, The vehicle was fully soaked in blood.
अगर आपको ये क्लिप अच्छा लगा तो ऐसे ही हजार क्लिप्स अपलोड किए गए हैं इस चैनल पर, बस देखते जाओ और सीखते जाओ।